हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको एक कप milk powder से एक किलो गुलाब जामुन बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। इस तरह से भी गुलाब जामुन बनाएंगे, इंस्टेंट आप इनको घर पे बना सकते हैं और आपके जो गुलाब जामुन है खाने में बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी बनेंगे। देखिए गुलाब जामुन देखिए कितने सॉफ्ट बने यहाँ पे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ मैंने 200 ग्राम milk powder लिया है, क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। और एक बड़ा चम्मच यहाँ मैंने सूजी ली है। मैंने मोटे वाली सूजी का यूज़ किया, बारीक सूजी भी यूज़ कर सकते हैं। इससे ना क्वान्टिटी बढ़ जाती है और बाइंडिंग भी अच्छी आ जाती है। तो milk powder और सूजी को आपने एक बाउल में डाल देना है और इसके साथ में आपने इसमें ना दूध ऐड करना है यहाँ पे। तो जितना milk powder लिया होगा ना उतना ही आप इसमें दूध ऐड कर दीजिएगा। Milk powder gulab jamun बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे मावा तैयार करना पड़ता है। तो क्या देखिए दूध और milk powder को आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ठंडे दूध के साथ milk powder को मिक्स करेंगे ना इसमें लम्स नहीं बनते हैं, ठीक है। तो क्या देखिए इस तरह से घोल बना के तैयार कर लीजिए। इसके बाद आपने कढ़ाई लेनी है और उसमें घी ऐड करना है। मैं यहाँ पे देसी घी का यूज़ कर रहा हूँ, आप डालडा घी यूज़ कर सकते हैं, फिर ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। तो क्या देखिए चार छोटे चम्मच भर के मैंने यहाँ पे घी के ऐड कर दिए हैं, क्योंकि milk powder होता है ना उसके अंदर फैट नहीं होता है, तो यहाँ पे फैट डालना भी ज़रूरी रहता है जब आप गुलाब जामुन बनाते हैं। तो देखिए घी अच्छे से मेल्ट हो चुका था। इसके बाद मैंने इसमें जो milk powder दूध के साथ घोल के रखा था ना वो यहाँ पे ऐड कर दिया है। और अब आपने गैस की फ्लेम ना चालू कर देनी है। एक मिनट तक तो गैस की फ्लेम हाई रखिए ताकि जो मिक्सचर है जल्दी से यहाँ पे गर्म हो जाए। इसके बाद आपने गैस की फ्लेम जो है ना मीडियम कर देनी है। पाँच से छः मिनट तक आपने इसको पकाना है और कंटिन्यू पलटा चलाते रहना है। जब आप मावा बनाएं थोड़ी सी मोटी कढ़ाई का यूज़ करना है, पतली कढ़ाई यूज़ करेंगे ना तो ये मावा बनता है ना ये कढ़ाई से चिपकना शुरू हो जाता है। तो अब देखिए यहाँ पे हमारा जो इंस्टेंट मावा है वो बन के तैयार हो चुका है। इस तरह से आप इसको बना सकते हैं। अब आपने मावा को ना एक बाउल में निकाल लेना है और इसके बाद अपने मावा को इस तरह से देखिए बिखेर देना है ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। जब तक मावा यहाँ पे ठंडा हो रहा है तब तक चाशनी बना के तैयार कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पे 700 ग्राम चीनी चाहिए होगी। तो यहाँ पे देखिए एक बाउल भर के मैंने चीनी का लिया है, इसमें 500 ग्राम चीनी आती है। तो जितनी आपने चीनी लेनी है ना उससे थोड़ा सा कम पानी ऐड करना है। तो एक बाउल मैंने देखिए चीनी का ऐड किया, एक बाउल ही पानी का ऐड कर दिया है और थोड़ी सी चीनी इसमें और ऐड करते हैं। टोटल मैंने 700 ग्राम चीनी ली है और 500 ml मैंने यहाँ पे पानी ऐड किया है। अब गैस की फ्लेम आपने हाई कर देनी है और बीच बीच में आपने पलटे से चीनी को ना मिक्स भी करते रहना है पानी के साथ में, ताकि चीनी जो है कढ़ाई की हीट से यहाँ पे जले ना। तो ये देखिए यहाँ पे चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है, बॉयल आ चुका है चाशनी में। अब ये चीनी होती है ना थोड़ी सी इसमें डस्ट वगैरह रहती है, तो इसमें आपने ना थोड़ा सा दूध ऐड करना है और गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम में ना चाशनी को पकने दीजिए। देखिए कितना सारा स्कम साइड में आ चुका है, तो इसमें ना डस्ट वगैरह सारी आ जाती है। इस तरह से अगर आप चाशनी को दूध के साथ मिक्स करके पकाते हैं। अब आपने इस सारे झाग को ना निकाल देना है। ये देखिए लैडल की सहायता से निकाल दीजिए। तो बिल्कुल साफ चाशनी बनाने का एकदम परफेक्ट तरीका है। ये देखिए सारी झाग यहाँ मैंने निकाल दी है और इसका चाशनी को ना दो तीन मिनट तक और पकने दीजिए। ज़्यादा देर नहीं पकाना है, सिर्फ आपने चाशनी को चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकाना है। जो गुलाब जामुन की चाशनी रहती है ना थोड़ी सी पतली चाशनी बनानी है और इसके साथ में छः से सात इलायची डाल दीजिए कूट के, अच्छा फ्लेवर आएगा। और थोड़ा सा आपने इसमें रोज़ वाटर ऐड करना है।
तो ये देखिए, ये आपकी चाशनी तैयार हो चुकी है। कोई तार नहीं बनानी है, आपने बस एक पतली सी चाशनी बना के तैयार करनी है। क्योंकि गुलाब जामुन हम milk powder से बना रहे हो वैसे ही मीठे होते हैं, चाशनी सिर्फ उनको सॉफ्ट करने के लिए यूज़ की जाती है। और दूसरी साइड देखिए मावा थोड़ा सा यहाँ पे ठंडा हो चुका है, अभी भी थोड़ा गुनगुना लग रहा है। तो इस तरह से आप इसको हल्का सा मसल लीजिए और थोड़ा इसको बिखेर भी दीजिए। अब हम यहाँ पे ना ऑयल चढ़ा लेते हैं इनको फ्राई करने के लिए। यहाँ मैंने स्टेनलेस स्टील की कढ़ाई ली है और उसमें 700 सौ एम एल में यहाँ पे ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल को आपने ना एकदम लो फ्लेम में छोड़ देना है गर्म होने के लिए। और दूसरी साइड मावा बिल्कुल ठंडा हो चुका है, थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड कीजिए, अच्छा फ्लेवर आएगा। और इनको फुलाने के लिए आपने ना आधे से कम चम्मच यहाँ पे बेकिंग पाउडर ऐड करना है। और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर के ऊपर ना पानी डालिए, इससे बेकिंग पाउडर ना एकदम से एक्टिवेट हो जाएगा। और सारा मावा के साथ आपने इसको ना देखिए इस तरह से मिक्स कर लेना है। अब आप इसको ना अच्छी तरह से मसल लीजिए और तब तक मसलना है जब तक यहाँ पे इसकी जो दरारें हैं ना पूरी तरह से ख़त्म ना हो जाएँ। तो ये देखिए जैसे हम रोटी बनाने के लिए आटा गूंदते हैं ना, उस तरह से आपने एक डो बना के तैयार कर लेना है। और एक गुलाब जामुन देखिए इस तरह से ना घुमा के देख लीजिए, चेक कर लेना है अच्छी बाइंडिंग आ रही है कि नहीं आ रही है। तो देख सकते हैं अच्छी बाइंडिंग इसमें आ रही है, बट इसको अच्छे से बाइंड करने के लिए इसमें थोड़ा सा ना मैदा भी यूज़ किया जाता है। आप मैदे की जगह गेहूं के आटे का यूज़ भी कर सकते हैं। तो दो छोटे चम्मच मैंने इसमें मैदा ऐड कर दिया है। इससे आपके गुलाब जामुन जो हम फ्राई करते हैं ना फटेंगे नहीं और एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो देखिए मैदे को भी अच्छे से आपने मिक्स करना है, बट आपने इसको अब मसलना नहीं है ज़्यादा, सिर्फ पूरे डो के साथ आपने इसको ना मिक्स करना है। अब आपने इसके ना गुलाब जामुन बना लेने हैं। तो ये देखिए जब आप इसके गुलाब जामुन बनाए ना अच्छी तरह से राउंड करना है, बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं रहने चाहिए। अगर इसमें क्रैक्स पड़ गए ना तो ये फ्राई करते टाइम ना फटना शुरू हो जाते हैं। ये देखिए आधे गुलाब जामुन बना लिए हैं, पंद्रह से सोलह पीस तैयार हो चुके हैं। इनको फ्राई कर लेते हैं। मेन होता है ऑयल का टेम्परेचर यहाँ पे। तो ये देखिए बिल्कुल कम टेम्परेचर में इनको फ्राई करना पड़ता है। हल्के हल्के से बबल्स आने चाहिए जब आप यहाँ पे गुलाब जामुन फ्राई करने के लिए डालेंगे। और इस तरह से देखिए ऑयल को हल्का हल्का आपने पलटे से ना घुमाते रहना है। इससे क्या होगा, गुलाब जामुन कढ़ाई के नीचे से जलेंगे नहीं। और कम टेम्परेचर में तब तक फ्राई करना है जब तक ये ऑयल के ऊपर घूमना शुरू ना हो जाए, तभी गुलाब जामुन अच्छे से फूल पाता है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी बनता है, नहीं तो उसमें ना गुठलियाँ बन जाती हैं। तो क्या देखिए ऑयल के ऊपर घूमना शुरू हो चुके हैं गुलाब जामुन यहाँ पे। अब आपने गैस की फ्लेम ना मीडियम कर देनी है। पाँच से छः मिनट तक इनको मीडियम फ्लेम में फ्राई कीजिए और लास्ट में एक अच्छा कलर देने के लिए आपने इनको ना लगभग दो मिनट तक हाई फ्लेम में फ्राई करना है। तो टोटल नौ से दस मिनट लगते हैं इनको फ्राई करने में। ये देखिए बाहर से बढ़िया कलर आ चुका है, अच्छी तरह से हमारे गुलाब जामुन जो फ्राई हो चुके हैं। इसके बाद आपने इनको निकाल लेना है और जब आप इनको चाशनी में डालेंगे, आपकी चाशनी ना गर्म होनी चाहिए, ठंडी चाशनी में आपने इनको नहीं डालना है। अगर आप इनको ठंडी चाशनी में डाल देंगे तो ये बाहर से प्रॉपर चाशनी को ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे चाशनी हमारी गर्म है और गुलाब जामुन में देखिए हमने डाल दिया। अच्छी तरह से गुलाब जामुन को चाशनी के साथ मिक्स कर लेते हैं। ऊपर से कवर करके इनको ना लगभग आधे घंटे तक छोड़ दीजिए। आधे घंटे में अच्छे से चाशनी को एब्जॉर्ब कर लेंगे। और जो बचे हुए गुलाब जामुन थे वो भी मैंने यहाँ पे फ्राई कर लिए हैं, उनको भी साथ में डाल देते हैं। इनको भी इसी तरह से छोड़ दीजिए। तो आधे से एक घंटे के बाद आप देखेंगे गुलाब जामुन अच्छे से फूल जाएंगे और अच्छे से चाशनी को एब्जॉर्ब भी कर लेंगे।
गार्निशिंग में थोड़े से ड्राई नट्स डाल सकते हैं और इनको सर्व करने से पहले ना इस तरह से स्पाइडर में निकाल दीजिए ताकि एक्स्ट्रा चाशनी इनमें से निकल जाए। तो वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा।